बहुत तकलीफ़ होती है। जब आप योग्य हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचाने।
तो दोस्तों ज़रा सोचो क्या हो आपका सामना दुनिया के सबसे भारी TIGER से हो जाए, जिसका सिर्फ़ वज़न ही 500 किलो है। वो इतना खतरनाक कि गोलियों के लगने का भी उस पर कोई असर नहीं होता। ठीक ऐसा ही कुछ होने वाला है हमारी आज की इस मूवी में। Yes so hey there I am Shivay and today we gonna talk about a movie called the Tiger an old hunter's tale. तो मूवी स्टार्ट होती है और हमें कुछ शिकारी जंगल में शिकार करते हुए दिखाई देते हैं, जिनका लीडर कौन था ही था और वो एक बहुत खतरनाक शिकारी है। जंगल में कुछ दूर जाकर उन्हें एक शिकारी की लाश मिलती है और ज़मीन पर बड़े से TIGER के निशान थे। ये देखकर कौनथाई को समझ आता है कि आसपास कोई बड़ा TIGER है तो वो उसे पकड़ने के लिए तुरंत ही जाल बिछाने लगता है और कौनथाई के सभी साथी अपनी बुलेट्स लोड करके उस TIGER के आने का वेट करते हैं। तभी वो TIGER उनके जाल में आकर फंस जाता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो एक टाइग्रेस है जो बहुत खूंखार होती है। ट्रैप में फंसे होने के बावजूद भी वो ट्रैप उसे रोक नहीं पाता और वो उन्हें मार कर खाने वाली थी कि इतने में ही कौन था अपने बुलेट से उसे शूट कर देता है, जिस वजह से वो टाइग्रेस वहीं पर मारी गई। उसके साथ साथ वो उसके दोनों बच्चों को भी मार देते हैं और फिर वो उसे अपने साथ बाँध कर ले जाने लगे। इतने में ही एक बहुत खूंखार TIGER बहुत जोरों से उनका पीछा करता है, जिसे लोग लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन कहते थे, पर एक खाई होने की वजह से वो रुक जाता है। दूसरी तरफ़ वो लोग अपने शिकार किए हुए TIGER को ARMY को लाके दे देते हैं, क्योंकि ARMY का जनरल TIGER की स्किन का शौकीन है। इसके बदले उन शिकारियों को बहुत पैसे दिए जाते हैं, पर गवर्नर उनसे पूछता है कि जिस TIGER का मैं इतने दिनों से वेट कर रहा हूँ, जिसे सभी लोग लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन कहते हैं, उसकी खाल मुझे अभी तक नहीं मिली है। सोल्जर उन्हें समझाने की कोशिश करता है कि वो TIGER बहुत बड़ा है और बहुत ज़्यादा खूंखार है, अगर हम उसके पास भी गए तो हमारा बचना नामुमकिन है। गवर्नर उससे डांटता हुआ कहता है कि लोग तो ऐसा कहते हैं कि उस TIGER के पास बस एक ही आँख है, दूसरी आँख खराब है और उस एक आँख वाले TIGER को तुम पकड़ नहीं पा रहे हो। सोल्जर उससे कहता है कि लोग ऐसा कहते हैं कि वो TIGER बहुत बड़ा है, उसका वेट ही सिर्फ़ 500 किलो का है और इतने बड़े जंगल में वो कहाँ रहता है ये बात किसी को नहीं पता है। पर लोग ऐसा कहते हैं कि गाँव में एक बंदा है जो उस TIGER की लोकेशन जानता है, पर उसने पता नहीं क्यों शिकार करना छोड़ दिया है, तो वो हमारी मदद नहीं करता है। जनरल उससे कहता है कि उससे पूछो उसे कितना पैसा चाहिए, उसे जितना पैसा चाहिए वो उसे मिलेगा, जो पोस्ट चाहिए वो पोस्ट मिलेगी, बस मुझे उस TIGER की खाल ला कर दो। वो सोल्जर लियो सेन को अपने पास बुलाता है और उससे लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन की एग्जैक्ट लोकेशन पूछता है, पर लियो सेन अब इन सब चीजों के बारे में बात भी नहीं करना चाहता। उसने शिकार करना अपनी पत्नी की डेथ के बाद से ही छोड़ दिया है और तब से वो ऐसे ही रह रहा है। सोल्जर उससे लालच देता है कि इसके बदले लियो सेन को बहुत सारे पैसे मिलेंगे और वो पोस्ट मिलेगी जो पोस्ट वो चाहता है, पर फिर भी लियो सेन नहीं मानता और वहाँ से चला गया। लियो सेन का एक बेटा है जिसका नाम सुख है।
और ये दोनों ही साथ में मिलकर जंगलों से जड़ी बूटियां इकट्ठा करते हैं और उन्हें बेच कर किसी तरह से गुजारा कर रहे हैं। पर सुख इन सब चीजों को करके बिल्कुल भी खुश नहीं है और उसे अमीर बनना है। दूसरी तरफ वो सोल्जर कौनथाई को अपने पास बुलाता है और उसे लॉर्ड ऑफ माउंटेन का शिकार करने के लिए बोलता है। पता नहीं क्यों लॉर्ड ऑफ माउंटेन का नाम सुनकर कौनथाई का खून खौल जाता है और वो तुरंत ही उसे मारने के लिए रेडी हो गया, जिसके बाद वो अपने साथियों को इस मिशन के बारे में बताता है, पर वो लॉर्ड ऑफ माउंटेन का नाम सुनकर वहां जाने से मना कर देते हैं। लेकिन कौनथाई तो किसी की एक नहीं सुनने वाला था, जिसके बाद अगले दिन ही वो लोग जंगलों में निकल जाते हैं और लॉर्ड ऑफ माउंटेन को पकड़ने के लिए वो उसके बेटे की बॉडी को लेकर आए हैं, जिसे वो चारे की तरह यूज करते हैं और चारों तरफ ट्रैप बिछाकर लॉर्ड ऑफ माउंटेन के आने का वेट करने लगते हैं। देखते ही देखते रात हो गई, पर तभी कौनथाई को ऐसा फील होता है जैसे ट्रैप में कोई फंस गया है, तो वो तुरंत ही जोरों से ट्रैप की तरफ भागता है। पर यहाँ पर ट्रैप में लॉर्ड ऑफ माउंटेन नहीं बल्कि एक भेड़िया फंस गया था और नीचे उस लॉर्ड ऑफ माउंटेन की बेटे की बॉडी भी गायब थी। मतलब लॉर्ड ऑफ माउंटेन ने बहुत चालाकी से अपने बेटे की बॉडी भी चुरा ली और उसकी जगह एक भेड़िए को फंसा दिया। इससे कौनथाई को इतना गुस्सा आता है कि वो उस भेड़िए को ही शूट करके मार देता है। उधर लॉर्ड ऑफ माउंटेन अपने बच्चे की ऐसी हालत देखकर और भी गुस्से में आ जाता है। जियो कौनथाई डिसाइड करता है कि वो लियोसेन के पास जाकर उस लॉर्ड ऑफ माउंटेन का पता पूछेगा, जिसके लिए वो अपने सभी साथियों के साथ अगले दिन पहुंच जाता है। वो सभी लोग लियोसेन को बहुत मानते थे, तो वो सभी लियोसेन का सर झुकाकर सम्मान करते हैं। फिर कौनथाई अंदर जाकर लियोसेन से रिक्वेस्ट करता है कि वो लॉर्ड ऑफ माउंटेन का पता बता दे, पर लियोसेन उसे मना कर देता है। कौनथाई उससे बहुत रिक्वेस्ट करता है, उससे काफी लालच भी देता है, पर लियोसेन उसकी एक नहीं सुनता। यहीं पर पास में ही सुख बैठा हुआ था और वो जब इतने सारे पैसे सुनता है तो उसके मन में लालच आ गया था, पर अपने डैड के सामने वो भी कुछ नहीं बोल पाता और कौनथाई को वापस जाना पड़ा। उसके जाते ही लियोसेन अपना पास्ट याद करने लगता है। हमें पता चलता है कि लियोसेन एक बार जब जंगल में शिकार करने के लिए गया था तो गलती से उसकी बुलेट उसकी ही वाइफ को लग जाती है। इस वजह से लियोसेन अपने आप को आज तक कोसता है और तभी उसने शिकार करना बंद कर दिया। अगले दिन सुख जब अपने डैड के साथ जंगलों में जड़ी बूटियां ढूंढने के लिए गया था तो वो अपने डैड से रिक्वेस्ट करता है कि वो क्यों नहीं शिकार पर चले जाते, अगर वो नहीं जा रहे हैं तो मुझे जाने दे, कम से कम हमारे पास पैसे आएंगे तो हम लोग अमीर हो जाएंगे। पर लियोसेन तो कुछ मानने को तैयार ही नहीं था। इस पर सुख को गुस्सा आ गया तो वो बता देता है कि मुझे पता है कि मेरी मॉम को आपने ही मारा है और मैं सब जानता हूँ। गुस्से में सुख भागता हुआ सीधा उसी सोल्जर के पास आता है और उनसे शिकार में जाने के लिए बोलता है। ये देखकर कौनथाई और उस सोल्जर के मन में एक आइडिया आता है, क्यों ना हम लियोसेन के बेटे को शिकार पर भेज दें तो लियोसेन के पास कोई ऑप्शन भी नहीं होगा और उससे अपने बेटे को ढूंढने के लिए जंगल में जाना ही पड़ेगा। तो वो लोग सुख को बहुत सारे पैसों का लालच और एक गन देकर वहां से भेज देते हैं। दूसरी तरफ लियोसेन अपने बेटे को पूरे जंगल में ढूंढ रहा है और दूसरी तरफ कौनथाई उसके बेटे और अपने सभी साथियों को लेकर और घने जंगलों में जा रहा है। कौनथाई का एक साथी उससे रिक्वेस्ट करता है कि सुख को वो चारे की तरह ना यूज करे, उसे वापस जाने दे।
पर कौनथाई को तो अब उस लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन की लाश चाहिए थी, चाहे उसे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। कुछ दूर जाकर के कौनथाई के साथ ही दो टीम में डिवाइड हो जाते हैं और कौनथाई दूसरे लोगों के साथ सुख को भेज देता है। यहाँ पर वो लोग एक चारा फैलाकर शेर के आने का वेट करते हैं और कुछ ही देर में उन्हें एक आहट महसूस होती है, पर अगले ही पल सब शांत हो गया। उन्हें लगता है कि शायद शेर वापस चला गया है, पर इतने में ही बिजली की रफ्तार से दौड़ता हुआ लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन उनकी तरफ़ बढ़ने लगता है और एक एक करके सभी लोगों को फाड़ देता है। दूसरी तरफ़ जब बाकी के लोगों को पता चलता है कि लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन आ चुका है तो वो उस टीम की हेल्प करने के लिए भागते हैं, पर यहाँ पर तो लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन सभी लोगों को फाड़ करके खा रहा था। देखते ही देखते उसने सभी लोगों को मार दिया था और तभी उसकी नज़र पड़ती है सुख पर, जो कि एक पेड़ के पीछे छुपा हुआ था। पर फिर भी वो सुख को कुछ नहीं कहता और वहाँ से जाने लगता है। पर इतने में ही एक सिपाही जो सुख के पीछे छुपा हुआ था, वो अपनी गन से शेर को गन पॉइंट कर लेता है, जिस वजह से शेर वापस उसे मारने के लिए गया। पर सुख को समझ ही नहीं आता और उसे लगता है कि शायद लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन उसे मारने आ रहा है तो डर में वो गोली चला देता है। वो लोग जब उनकी हेल्प करने के लिए यहाँ पर पहुँचते हैं तो वो देखते हैं कि हेल्प मांगने वाला कोई ज़िंदा बचा ही नहीं है। लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन ने सभी लोगों को मार दिया है और सुख बहुत बुरी तरह से घायल है। ये देखकर भी कौन था उसकी मदद नहीं करता और वहाँ से चला जाता है, क्योंकि उसे एक बात समझ में आ गई थी कि सुख अगर यहाँ पर मर गया तो लियोसेन ज़रूर उस लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन के लिए यहाँ पर आएगा। इसलिए वो सुख को वहीं पर मरने के लिए छोड़कर आगे चला जाता है। उसी रात बहुत सारे भेड़िए सुख को अपने साथ खींचकर कहीं ले जाने लगते हैं। लियोसेन अपने साथियों के साथ जंगल में पहुँच गया था और वो चारों तरफ़ अपने बेटे सुख को ढूँढने लगता है, पर तभी उसे अपने बेटे सुख की गन मिलती है, जिसे देखकर वो डर गया। दूसरी तरफ़ वो भेड़िए सुख को अपने साथियों के पास लाते हैं और सभी लोग उसे खाने लगे, पर तभी वहाँ पर TIGER आ गया, जिससे डर कर सभी भाग जाते हैं। सुख उस TIGER के सामने ही दम तोड़ देता है। ये देखकर उस TIGER को बहुत बुरा लगता है। पूरी रात वो सुख के बगल में ही बैठा रहता है और दूसरी तरफ़ कौन था अपने घायल साथियों के साथ जनरल के पास आ गया था और उनकी ऐसी हालत देख करके जनरल को लगा कि शायद कौन थाई अब दोबारा मिशन के लिए नहीं जाएगा। पर कौन थाई उनसे कहता है कि ये सही मौका है उस पर अटैक करने का, क्योंकि वो शेर घायल हो रखा है। जनरल को तो ये चाहिए ही था तो वो तुरंत ही उसे मिशन के लिए हाँ कर देता है। दूसरी तरफ़ लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन सुख को लेकर लियोसेन के पास आता है। लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन ये सब कुछ इसलिए कर रहा था क्योंकि बचपन में एक बार लियोसेन ने उसकी जान बचाई थी और उसे गुफा में जाकर छुपा दिया था। उसके बाद से रोज वो लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन को खाना खिलाता था और इसी एहसान की वजह से ही वो सुख को नहीं मारना चाहता था। सुख की लाश को वहीं पर छोड़कर लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन वहाँ से चला गया। उसके जाने के बाद बेचारा लियोसेन अपने बेटे की ऐसी हालत देखकर बहुत रोता है। वहाँ कौन था इस बार ARMY को लेकर आया था और वो सभी लोग चारों तरफ़ ट्रैप बिछाने लगते हैं। पर तभी अचानक से लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन वहाँ आ गया और एक एक शिकारी को फाड़ फाड़ कर खाने लगता है।
वो थे तो बहुत ज़्यादा, पर कोई भी लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन का सामना नहीं कर पा रहा था। पर तभी धोखे से कौन था लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन को शूट कर देता है, जिस वजह से वो और घायल हो गया और वहीं पर गिर जाता है। बचे लोग तुरंत ही उसे जाल में पकड़ने की कोशिश करते हैं, पर लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन चोट खाने के बाद तो और भी खूंखार हो गया था। वो उन सभी लोगों से छूटकर कौनथाई को फाड़ देता है और कौनथाई भी उनके सामने ही अपना दम तोड़ देता है। सैनिक इतना डर गए थे कि कोई भी उस TIGER पर गोली नहीं चलाना चाहता था। उसके जाने के बाद सभी लोग जब वापस जा रहे थे तो जनरल का मन अभी भी नहीं भरा है। वो उन्हें यहीं पर कैंप लगाने के लिए कहता है और कहता है कि आज रात हम उसका फिर से शिकार करेंगे। दूसरी तरफ़ लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन लियोसेन के पास जाता है। लियोसेन देखता है कि लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन बहुत बुरी तरह से घायल है और वो उसके सामने ऐसे बैठा था जैसे मानो वो उससे पूछ रहा हो कि अगर मुझे मारना ही था तो तुमने मुझे बचाया क्यों? और अगर तुम मुझे मारने ही वाले हो तो चलो आमने सामने मारो। लियोसेन उसकी बात समझकर उसका चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है और उससे कहता है, मैं तुम्हारे पास आऊँगा और अकेला ही आऊँगा। ये बात जब TIGER ने सुनी तो वो वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद लियोसेन अपने पूरे घर को अपने बेटे के साथ आग लगा देता है। फिर वो जंगल में लियोसेन की गुफा की तरफ़ जाने लगता है। उधर बाकी के सिपाही भी उस गुफा के लिए पहाड़ चढ़ रहे थे, पर वो पहाड़ इतना ऊँचा था कि बहुत सारे लोग गिरकर ही मर जाते हैं। उधर लियोसेन और TIGER आमने सामने थे तो लियोसेन उसे अटैक करने के लिए उकसाता है और जैसे ही TIGER उसकी तरफ़ दौड़ा, वो अपनी गन से उसे शूट कर देता है। अब लॉर्ड ऑफ़ माउंटेन और भी ज़्यादा घायल हो गया था। ये देखकर लियोसेन अपनी गन फेंक देता है और उससे अकेले ही मुकाबला करता है। उधर एक सिपाही किसी तरह से पहाड़ में चढ़ गया था और वो देखता है कि TIGER लियोसेन पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहा है, पर लियोसेन बहुत प्यार से उसे गले लगाता है और उसके साथ ही खाई में गिर जाता है। ये सब कुछ उस सैनिक ने देख लिया था तो वो वापस आकर के जनरल को सारी बात बताता है और बताता है कि वो शेर कहीं पर खो गया। ये बात जनरल के लिए बहुत शर्मनाक थी, पर अब इस मिशन को बंद करने के अलावा उनके पास कोई ऑप्शन भी नहीं था। तो वो इस मिशन को बंद कर देते हैं और सारे सैनिक वापस चले जाते हैं। मूवी की एंडिंग में हम लियोसेन की शादी का समय, उस TIGER के बच्चे का समय और वो प्यारी प्यारी मेमोरीज देख पाते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो गई। तो दोस्तों, आज चलो आपकी जनरल नॉलेज चेक की जाए। आप मुझे बताओ हमारा नेशनल एनिमल कौन है? अपना जवाब नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग movies के लिए चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके प्यार और सपोर्ट से हमें बहुत हिम्मत मिलती है ताकि हम आगे भी आपके लिए ऐसा इंटरेस्टिंग कंटेंट बना सकें। दोस्तों, मैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मूवी पसंद आई हो तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। बस हम आपसे इतना ही मांगते हैं, यदि आपको लगता है कि हम डिजर्व करते हैं तो प्लीज़ कर दीजिएगा, वरना कोई बात नहीं, हम अपने अंदर इम्प्रूव ज़रूर लाएँगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।